Hello my dear students, welcome to Dream Classes. मैं संजीव सर आप सभी का स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं आज के नए वीडियो में। और आज का वीडियो जो है बहुत ही धांसू वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज मैं आप लोग को ब्रह्मास्त्र वाला टिप्स देने वाला हूं इंग्लिश में उत्तर पुस्तिका कैसे लिखें। और ये वीडियो अगर आपने देखा तो श्योर है कि 90 प्लस इंग्लिश में मार्क्स लाने से कोई आपको रोक नहीं सकता है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, शुरुआत करने से पहले हम आप लोगों को एक पॉजिटिव थॉट के साथ क्लास को शुरू करेंगे। कहते हैं, कहने वालों ने खूब कहा है, मेहनत इतनी खामोशी से करो कि जो लोग तुम्हें कॉन्टेक्ट लिस्ट में नहीं रखना चाहते। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि जो लोग तुम्हें कॉन्टेक्ट लिस्ट में नहीं रखना चाहते वो एक दिन तुम्हें गूगल पर सर्च करे। समझ रहे ना, कामयाब ऐसे बनो आप। तो माय डियर स्टूडेंट्स, टिप्स आज देने वाले हैं बेजोड़ टिप्स जो आपको हेल्पफुल होगा 2022 के एग्जाम में, किस तरह से कॉपी को सजा करके लिखना है आपको एग्जामिनेशन में, ताकि नंबर ज्यादा मिले। कम शब्दों में ज्यादा नंबर प्राप्त करना हो तो ये वीडियो आपके लिए रामबाण है मेरे मित्र, ठीक ना। इसको स्किप नहीं करना, एक एक पॉइंट को आपको देखना है, क्योंकि मैं आज बहुत ही बेहतरीन ढंग से आपको बताने वाला हूं, ठीक ना। मैंने आप लोग को पहले भी प्रॉमिस किया था बच्चा, मेरा मेन मेन पॉइंट आखिरी होगा, ब्रह्मास्त्र उसको कहते हैं। जब सारा अस्त्र फेल हो जाता है तो ब्रह्मास्त्र ही काम आता है दोस्तों। तो आज का वीडियो ब्रह्मास्त्र आप लोगों के लिए है, ठीक है। वो पांच चीजें, वो पांच टिप्स, वो पांच धांसू टिप्स जो आज मैं आप लोग को देने वाले हूं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक ना। ये देखिए, मैंने यहां पे स्लोगन डाला है, इंग्लिश में आंसर शीट लिखने का पांच धांसू टिप्स, पांच धांसू टिप्स। अब देखिए, पहला जो टिप्स है मेरे प्यारे बच्चों, पहला जो टिप्स है उस पर मैं फोकस करवाना चाहूंगा आप लोग को। कहते हैं दोनों तरफ कॉपी के दोनों तरफ चौथाई को छोड़ देना है मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों। देखिए, मैं आप लोग को पेज से समझाना चाहूंगा मेरे भाई, मेरे बच्चों। चलिए, चौथाई ये वाला सबसे प्योर चीज है मेरे बच्चों। देखिए, क्योंकि पेजेस की संख्या काफी अधिक होती है मेरे भाई, बस आपको <coughs> करना क्या है, दोनों तरफ से देखिए फोल्ड मार देना। अगर फोल्ड आप लोग को लॉक रहा है तो ये कॉपी का जो है दोनों तरफ से सिरा को मोड़ देना बच्चों, और इसके बीच में जो गैपिंग आता है उस बीच में आपको लिखना है। ये पहला लॉजिक है, ठीक है। और दूसरा टिप्स कहता है, जो आंसर आप लोग देंगे वो आंसर कोशिश हो कि अपने शब्दों में हो, ठीक ना। पता है हमें आप लोग याद करके जाइएगा, लेकिन अपने शब्दों में थोड़ा मोड़ा इधर उधर करिएगा, क्योंकि जांचने वाले जो COPY चेक करने वाले होते हैं वो गेस पेपर के लैंग्वेज को पकड़ते हैं मेरे मित्र, तो उससे थोड़ा आपको बचना है। ये दूसरे बिंदु था, ठीक ना। तीसरी पॉइंट जो है मेरे भाई, जिस टेंस में सबसे महत्वपूर्ण चीज यही है, सबसे बड़ा चीज, जिस टेंस में आपको प्रश्न पूछा जाता है उसी टेंस में आपको आंसर भी देना होता है। इसका हम आगे जिक्र करेंगे, एक्सप्लेनेशन करूंगा मैं मेरे मित्र। चौथा नंबर पे आ जाओ, ये सब रामबाण है, इलाज कर देगा आपको और सिक्योर करेगा 90 प्लस मार्क्स, ठीक ना। साफ साफ हैंडराइटिंग में लिखें, काको कोड़वा मामू घोड़वा नहीं रे बाबू, जैसे तैसे मन हुआ लपेट दिए, बिल्कुल नहीं। आपको साफ शब्दों में लिखना, चाहे जो भी लिखिए आप, मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए कुछ भी लिखिए, बट साफ साफ शब्दों में लिखना, ये सब गाना नहीं लिख देना, सिर्फ कमेंट किए थे हम, ठीक है। सबसे लास्ट जो पांचवा नंबर है मेरे भाई, सारा कुछ मैं अभी बताने वाला हूं, ओवर राइटिंग से बचें, ओवर राइटिंग से बचें। क्या होता है मेरे मित्र, इसका चर्चा मैं बाद में करूंगा। सबसे पहले दोनों तरफ चौथाई आपको अवश्य छोड़ना है। देखिए क्या है चौथाई का मतलब मेरे भाई, मान के चलिए ये पूरा का पूरा आपका पेज है, ठीक ना, ये आपका पूरा का पूरा मेरे मित्र ये पेज हो गया, सपोज ये आपका पेज है, तो चौथाई आप दोनों साइड छोड़ना है, पेज के दोनों साइड चौथाई छोड़ना है मेरे भाई। एक देखिए इधर हो जाना चाहिए और एक कॉलम इधर हो जाना चाहिए, ठीक ना। और ये साइड बच्चा है, आपको कुछ नहीं लिखना है, COPY भरना है तब, क्योंकि जांचने वाला COPY देखते हैं कितना आपका पेजेस भरा है, सटीक है। तो अगर आप देखिए, बहुत सारे विद्वान बच्चा क्या करते हैं, इधरों भर देते हैं, ये साइड में भी, इधर तो छोड़ा जाता है, बपौती जमीन है हम लोग का, इधर छोड़ना ही है, लेकिन इधरों भर देता है। अरे बबुआ इधर भरेंगे तो कॉपियां खाली ना जाएगा जी। अब देखिए क्या करना है, सो ये दोनों तो चौथाई आपने छोड़ दिया मेरे मित्र। अब करना क्या है, अब आपको जो लाइन मिलेगा ना, जो लाइन मिलेगा हार्डली आप देखिए कितना लिखिएगा, एक दो तीन चार पांच, हार्डली आपको चारे शब्द लिखना है। कितना ही तो हम एगो ज्यादा बता दिए जी, एक दो तीन चार एगो शब्द लिखना है आपको एक लाइन में। फिर आगे के लाइन में आ जाइए, फिर लिखिए चार शब्द, इससे क्या फायदा होगा मेरे मित्र? इससे आपका फायदा ये होगा कि आपकी राइटिंग खूबसूरत दिखेगी और कॉपी भी लगेगा कि भर गया है। अब बोलिए कि एक शब्द दो शब्द इधर बढ़ता कि नहीं बढ़ता? तो ये वाला आपने जो गैप छोड़ा तो इसमें कॉपी में शब्द ज्यादा, मतलब शब्द कम रहेंगे और पेजेस ज्यादा भरेंगे। ये टेक्नोलॉजी आपको अपना लेना है। ये जो है पहला टेक्नोलॉजी मैंने दिया ब्रह्मास्त्र, जिसको छोड़ देना है मेरे मित्र। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे सर इंग्लिश का कॉपी कैसे लिखे कि नंबर अधिक आएगा, तो ये वीडियो आप जरूर देखिए, उन बच्चों के लिए है जो हमसे पूछ रहे थे, ठीक ना। तो दोस्तों आपको करना कुछ नहीं मेरे मित्र, देखिए क्या है ये वाला चीज, ये कॉपी का ही अंग है, बुरा इसको जो है कुछ नहीं समझिएगा, ये कॉपी का भाग ही है। बस इस तरह से आपको सजा करके दुल्हन जैसे देख, देखो ना, जिस तरह से दुल्हन अपने सदिया के टाइम में एकदम ब्यूटी पार्लर को ही उठा के घर ले चलते, मेकअप उकअप पोज के इतना लगा लेती है कि सुंदर दिखती है, उसी तरह से आपको परीक्षा में इस पे मेकअप चढ़ा देना है। ये वाला साइड, ये वाला साइड आपको लिखना नहीं है, ज्यादा भर नहीं देना है आपको। अथा पता इसमें देखिए इतने इतने शब्द भर देंगे तो क्या होगा, जो शब्द आप ज्यादा कहना चाहेंगे वो कम लाइन टेकअप करेगा और नहीं एक्सप्लेन हो पाएगा। आपको यही चीज पांच छह सात लाइन में पहुंचा देना है, मिल जाएगा नंबर आपको। पहला लॉजिक था जी। चलिए दूसरा पे आते हैं। दूसरा क्या कहता है, दूसरा तो मैंने बता दिया, जो भी शब्द होगा अपने शब्दों में लिखिएगा। तीसरा पे आते हैं। तीसरा पे जो बात है, तीसरे को मैं लेता हूं बच्चों, ठीक ना। इसी कॉपी को मैं थोड़ा सा मिटा देता हूं। चलिए थर्ड नंबर पे आ जाइए। देखिए क्या है थर्ड नंबर पे है। अब जैसे यहां पे एक क्वेश्चन मैं देता हूं वहां पे, why does he go to school. एक और क्वेश्चन देखिए, how is she weeping, ठीक ना दोस्त। अब देखो यहां पे, अगर यहां देखिए सिंपल प्रेजेंट टेंस में मेरे भाई, अगर ये क्वेश्चन सिंपल प्रेजेंट टेंस में है तो आंसर भी सिंपल प्रेजेंट टेंस में होगा। ऐसा नहीं कि सिंपल प्रेजेंट टेंस में क्वेश्चन पूछा आप पास्ट में जवाब दे रहे हो, कंटिन्यूअस में जवाब दे रहे हो, यही गलती होता है बहुत बड़ा। और बच्चे लोग तो कहते हैं अरे भैया हम तो भर के आए थे परीक्षा में, मास्टरवे काट लेलको नंबरवा और जाचिन ना बोलो। बाबू इन सभी ग्रामेटिकल चीजों से आपको परहेज करना होगा, बचना होगा। जैसे अगर मैं यहां पे इसका आंसर दूं तो देखो क्या होगा, he goes to school, he goes to school to study. देखा ना दोस्तों, यहाँ पे देखो डज था तो मैंने वर्ब का पांचवा रूप यूज किया, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको जवाब देना होगा यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा देखिए क्या होगा। She is weeping unkindly. तो इस प्रकार से देखिए इज लगा हुआ था यहाँ पे, तो इज वाला मैंने यहाँ दिया पैटर्न। तो आपको करना क्या है, जिस टेंस में आंसर ये क्वेश्चन पूछा जाए उसी में आपको जवाब देना है, ठीक है बच्चों। अगला एक और चीज देखिए, ये तो हो गया आपका, इसका बता दिया, ये हो गया तीन नंबर। चौथा नंबर में भी मैंने इसी में टेकअप कर दिया आपको। ये एक नंबर और चार नंबर में जो मैंने बताया साफ साफ शब्दों में आपको लेना है, एकदम फर्क फर्क लिखना है। जैसे देखिए ना, ये गेपिंग है तो गेपिंग थोड़ा दूर दूर पे होना चाहिए लेख का, ठीक है, वो सुंदर दिखेंगे कैटरीना कैफ के जैसा। अब ओवर राइटिंग की बात करते हैं बच्चों। ओवर राइटिंग क्या होता है, देखिए ओवर राइटिंग ये होता है कि मान के चलिए कोई वर्ड गलत हो जाता है लिखने वक्त, तो क्या करते हैं कुछ बच्चे इसको काट कूट करने लगते हैं, काटना शुरू कर देते हैं। काटना नहीं है आपको, अगर गलत लिखा गया तो छोड़ दीजिए उसको, आगे बढ़ जाइए। अगर आप गलत करेंगे यहाँ पे काटेंगे तो उससे क्या होगा, कॉपी की सुंदरता खराब हो जाएगी, ठीक है। तो आपको कट नहीं करना है, कट बिल्कुल मारना नहीं है। मान के चलिए आपके थोपड़ा पे कोई आकर के कालिख पोत दे तो सुंदर लिखिएगा नहीं दिखिएगा जी, तो उसकी सुंदरता बरकरार रखने के लिए आपको कट नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। ये रहा है आपका महामंत्र, समझ गए ना बाबू। चलो एक और चीज दिखाते हैं आप लोग को, जो आप लोग ओएमआर सीट को रंगेंगे, ओएमआर सीट को जो आप लोग रंगेंगे तो ध्यान रखिएगा कि जो आप रंगिएगा तो शुरुआत करिए कैसे, ठीक ना, साइड साइड से लेते जाइएगा, वो बाहर नहीं जाना चाहिए बच्चा। इसमें भी आप बहुत सारे बच्चे वाइटनर मांगते हैं, तो आपको क्या करना है, इस तरह से भरते चल जाना, इसका बाहर नहीं ले जाना है ओएमआर सीट को, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो इस तरह से आप लोग कॉपी बना सकते हो ट्वेल्थ का फाइनल एग्जामिनेशन में बच्चों। ये अगर आपने लॉजिक को अपनाया तो आपको अंग्रेजी में नब्बे प्लस लाने से कोई माई का लाल काट नहीं सकता है जी, ठीक है। चलिए बच्चों आज बस इतना ही, और मुझे उम्मीद है कि ये ट्रिक्स, ये ट्रिक जो मैंने आप लोग को दिया, ये ट्रिक आपको काफी काम करने वाला है। दो हज़ार बाईस के एग्जाम में इतिहास रचने वाले हो आप लोग। बस आज इतना ही, हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक सभी को जय हिंद।